Hey everyone, this side Sumit Sharma and once again I welcome you all in this video. इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि अगर आप अकेलेपन से जूझ रहे हैं या मैं आपको यहाँ पे कोई डेटिंग साइट के बारे में या कोई हुकअप कल्चर के बारे में नहीं बताने वाला हूँ, ठीक है, कि आप अकेलापन महसूस कर रहे हैं तो किसी दूसरे से जाके आप बात करें, ऐसा करें वैसा करें। मैं दरअसल फोकस करता हूँ आपके टोटल पर्सनैलिटी डेवलपमेंट पे, right. Myself Sumit Sharma, I am a personality coach. So आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब आप अकेले होते हैं तो उस समय कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो दस चीज़ें आप कर सकते हैं और जिनके ज़रिए आपकी ग्रोथ ही होगी। ओके, तो दस तरीके ऐसे बताऊंगा आपको, दस पूरे तरीके जिसमें आप जानेंगे कि अकेले समय में क्या करेंगे आप। जब आप अकेले होते हैं तो उस समय क्या करना चाहिए। बहुत से लोग अपने अकेलेपन के स-, अ, अकेलेपन से डिप्रेशन में चले जाते हैं, गलत हरकतें करते हैं, गलत आदतें करते हैं, गलत चीज़ों में चले जाते हैं अकेलेपन की वजह से। मैं आपको बताऊंगा कि अपने अकेलेपन को कैसे आप यूटिलाइज़ करके अकेलेपन से आप तरक्की निकाल सकते हैं, अकेलेपन में आप ग्रोथ कर सकते हैं, right. This is possible, this is possible. So इस पे हम लोग बात करने वाले हैं। दस पॉइंट बताऊंगा, अगर आप वीडियो के लास्ट में बने रहे तो पूरे दस पॉइंट के ज़रिए आप ये सीख के जाएंगे कि अपने अकेलेपन को यूटिलाइज़ करके, उसका यूज़ करके आप खुद को कैसे आगे बढ़ा सकते हैं लाइफ में, अपने गोल की तरफ एक और स्टेप आगे बढ़ सकते हैं आप, राइट। ये वीडियो आपको पावरफुल बनाएगा और पावर हमेशा एक पर्सन को गेन करनी चाहिए। आप फीमेल हो या मेल, आपको पावर पे फोकस करना चाहिए, राइट। आप पावर गेन करेंगे तो आप पावरफुल बनेंगे, जिससे आपकी लाइफ में प्रोग्रेस होगी। ओके, तो बढ़ते हैं इस वीडियो में आगे की ओर। तो इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं ये सारी चीज़ें, राइट। मैंने आपको बताया अभी। नाउ सबसे पहला हमारा तरीका जो है वो है रीड अ बुक। आप अकेले, जब आप अकेले हो तो आप कोई किताब पढ़ सकते हैं, राइट। और किताब तभी आप पढ़ेंगे जब आपके पास एक अच्छा खासा कलेक्शन होगा। ले आइए अपने जो सैलरी आपकी उसमें इन्वेस्ट कीजिए, हज़ार पाँच सौ रुपये। मेरी, मेरी जो सैलरी की है, मैं आपको एक लाइव एग्जांपल देता हूँ जो मैं खुद का एक्स, एक्स, अपना एक्सपीरियंस और एग्जांपल शेयर करता हूँ। मैं खुद ही अपनी सैलरी से पाँच सौ से छः सौ रुपये जो है, पाँच सौ छः सौ रुपये हर महीने बुक्स में इन्वेस्ट करता हूँ, किताबें लाता हूँ, ठीक है। जो जो किताबें मुझे सही लगती हैं, ये मेरे ग्रोथ में काम आ सकती है, वो किताब में लाता रहता हूँ, ठीक है। इसी तरीके से आपको सिस्टम बना सकते हैं। अगर आप समझ रहे हैं कि पाँच छः सौ रुपये खर्चा हो जाएगा तो शायद आप तरक्की भूल जाइए, तरक्की भी आपके लिए नहीं बनी, सक्सेस आपके लिए नहीं बनी, आप भूल जाइए, राइट। क्योंकि बुक्स को इन्वेस्टमेंट आप समझिए, एक इन्वेस्टमेंट खुद पे, राइट। तो आपको ये करना है, आपको क्या करना है, एक छोटी सी अपनी लाइब्रेरी बना लेना है, राइट। मैं आपको अगर दिखाना चाहूँ तो मेरे पीछे आप देख सकते हैं जो शेल्फ है, टेबल वो है, अलमारी है, उसके पीछे किताबें रखी हुई ऊपर, उसके नीचे भी किताबें हैं, राइट, और उसके नीचे भी किताबें हैं, ठीक है। तो तीन लाइन से बनी एक शेल्फ बनी हुई है, उसमें अलग-अलग सेल्फ हेल्प बुक हैं सेल्फ हेल्प बुक है, ना कि कोई फिक्शन, ना एंटरटेनमेंट, ना कॉमेडी, ऐसी कोई किताबें नहीं, केवल मेरी पर्सनल ग्रोथ से ही रिलेटेड किताबें हैं जो कि मेरी लाइफ में कहीं ना कहीं मुझे ग्रोथ ही दे रही हैं। ऑल राइट, तो यही ग्रेट ग्रोथ अगर आप चाहते हैं तो आप किताबें पढ़ना शुरू कीजिए। अगर आ, आपको एक किताब कोई अच्छी नहीं अच्छी नहीं लग रही है तो आप एक दिन में एक साथ तीन किताबें पढ़ सकते हैं। अगर आपको एक किताब पसंद नहीं आ रही तो दूसरी उठाइए। इसीलिए तो मैंने कहा कि आपको लाइब्रेरी टाइप का बनाना है, छोटी लाइब्रेरी टाइप का बनाइए। एक किताब पसंद नहीं है दूसरी उठाइए, दूसरी पसंद नहीं है तीसरी उठाइए। ओके, तो ये हमारा पहला पॉइंट था, रीड अ बुक। अब देखिए ध्यान से कि अकेलेपन, जब आप अकेले हों तो वो बुक आपको इंटरेस्टिंग लगनी चाहिए, उससे कुछ ना कुछ आपको सीखना चाहिए, कुछ ना कुछ एप्लीकेशन वाला पॉइंट आपको मिलना चाहिए, यानी कोई ना कोई ऐसा पॉइंट मिले आपको जिस जिसे आप लाइफ में अपनी अप्लाई कर सकें, रियल लाइफ में। Okay, now go for a walk long in nature, right. एक वॉक पे जाइए, लंबे वॉक पे। आप जहाँ रहते हैं उस एरिया में कहीं ना कहीं कोई ऐसा इलाका होगा जो एकदम शांत होगा, और आ, मेरी तरफ है ना, इसलिए मैं आप लोगों को भी बता रहा हूँ, आपकी तरफ भी कहीं ना कहीं होगा। तो वहाँ पे आप जा सकते हैं, नेचर के बीच में आप वॉक कर सकते हैं। जाइए नेचर के बीच में, चलिए, वॉक कीजिए। आपको नेचर में जाने के बाद बहुत पीसफुल महसूस होगा, राइट। जब आप अकेले हों तो आप ये काम भी कर सकते हैं, go for a walk in nature. मैं अक्सर जाया करता हूँ, राइट। जितनी भी चीज़ें मैं बताऊँगा आपको वो सारी चीज़ें मैं खुद ट्राई कर चुका हूँ, ओके, और मैं करता ही रहता हूँ। नाउ प्रैक्टिस मेडिटेशन, मेडिटेशन आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, राइट। आप प्रोजेक्ट एक तरीके से आप कह सकते हैं कि I am on a mission, right. आप मिशन पे जा सकते हैं। मिशन का मतलब जैसे मान लीजिए या कोई प्रोजेक्ट है कि आपको इस हफ्ते, इस वीक में मेडिटेशन के बारे में कुछ ना कुछ सीखना है और उसको एप्लीकेशन करना है, ठीक है। उसका एप्लीकेशन यानी कि उसको अप्लाई करना है अपनी लाइफ में। तो यूट्यूब पे अलग-अलग मेडिटेशंस के बारे में सीखिए, ठीक है। नोट्स भी बना सकते हैं, नोट्स बनाते बनाते आप उनको प्रैक्टिस कैसे करें, ये मेडिटेशन कैसे करते हैं, वो मेडिटेशन कैसे करते हैं, क्योंकि meditation related to the peace of mind. आपके माइंड का पीस जितना ज़्यादा होगा उतनी ही आपके अंदर पावर होगी। मेडिटेशन से एक तरीके से आपकी पावर बढ़ेगी, क्लैरिटी आएगी, फोकस आपका बढ़ेगा, जिससे आप वर्क पे कंसंट्रेशन ज़्यादा कर पाएंगे। ऑल राइट, तो मेडिटेशन आप करना आ, सीख सकते हैं, बहुत ही ज़रूरी है मेडिटेशन सीखना। अगर आप ये नहीं सीख रहे हैं तो आपको स्टार्ट कर देना चाहिए। अकेले जब आप हैं तब आप ये सीख सकते हैं। Okay, explore a new hobby like painting और कुकिंग। अगर आपकी कोई नई हॉबी है, अगर आपको खाना बनाना पसंद है तो आप पेंटिंग या कुकिंग कर सकते हैं, राइट। बहुत लोग पेंटिंग पसंद है तो आप पेंटिंग कर सकते हैं, कुकिंग कर सकते हैं, राइट। तो जैसे कि मैं आपको बताऊं, alone time को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। जब आप अकेला जब आप अकेले हों तो उस टाइम को बहुत बड़े बड़े लोगों ने अलग अलग तरीके के लिए यूज़ किया है, ठीक है। जैसे कि कुछ लोग ज़बरदस्ती अकेलापन यानी अकेला alone time क्रिएट करते थे, राइट। विंस्टन चर्चिल की मैं बात करूँ, एक अमेरिका के एक राष्ट्रपति थे, आपको याद होगा, राइट। और एक और पर्सन थे जो क्या करते थे, जब कहीं जाते थे किसी फॉरेस्ट में, किसी जंगल में, तो वहाँ पे क्या करते थे, वो लकड़ी काटते रहते थे, राइट। वो उनका ज़ीरो थॉट पीरियड होता था। ज़ीरो थॉट पीरियड का मतलब क्या है कि उस समय जब वो लकड़ी काट रहे होते थे, एक ऐसे पर्सन थे, लकड़ी काटते काटते हज़ारों पेड़ उन्होंने काट के गिरा दिया, ठीक है। उस समय जब वो काट रहे होते हैं तो उस समय उनके मन में कोई विचार नहीं होता है, दिमाग में कोई थॉट नहीं होता है, ठीक है, ज़ीरो थॉट होते हैं, इसीलिए इसको ज़ीरो थॉट प्रोसेस बोलते हैं। ये बहुत ज़रूरी है लाइफ में, राइट। अगर आप हमेशा सोचते ही रहते हैं, आपका दिमाग हमेशा काम करता रहता है, तो शायद आप बहुत आगे तक ना जा पाए, आपकी आपके अंदर मेंटल पीस की कमी हो जाएगी। तो कोई ना कोई ऐसी एक्टिविटी होगी जिससे आपका दिमाग उस समय काम करना बंद कर दे, ठीक है। ज़ीरो थॉट एक्टिविटी आप कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल एग्जांपल के लिए बताऊं, आप अगर घर में हैं तो आप सिंपल सा बर्तन मान सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं, राइट। मैंने ट्राई किया है, जिसके लिए मैं मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये बहुत, ये एक पॉइंट हो गया। अब ऐसा नहीं कि आप लड़के हैं तो ये काम नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं आप, राइट। ऐसा कहीं लिखा नहीं है कि ये लड़कियाँ ही कर सकती हैं, ठीक है। लड़कियाँ भी करती हैं तो आप उनसे पूछिए, उनका एक्सपीरियंस देखिए, जब वो का, ये काम करती हैं, बर्तन मांजते हैं, तो उस समय उनका दिमाग काम नहीं करता है, ठीक है। दिमाग काम नहीं करता, हाथ काम करता है। उस समय दिमाग रेस्ट मोड में चला जाता है, दिमाग ज़ीरो थॉट स्टेट में चला जाता है, ठीक है। तो ये स्टेट लाना बहुत ज़रूरी है, इससे एक दिमाग को एक रेस्ट मिलता है थोड़ा सा, राइट। तो <clears throat> अच्छा, और जैसे कि वो पेड़ काटने वाली एक्टिविटी मैंने बताई, एक पर्सन थे, बहुत फेमस पर्सन है, और उसी तरीके का आप कुछ काम कर सकते हैं। हालांकि पेड़ काटना इतना सही नहीं है, उन्होंने पेड़ काटा भी था और उससे ज़्यादा पेड़ लगाया भी था, okay. Listen to the music and create your own playlist. आप अपने खुद के फेवरेट म्यूज़िक को सुन सकते हैं। अगर आपको कोई म्यूज़िक है फेवरेट तो उसे सुनिए, और alone time में जब आप अकेले हों, और खुद की एक प्लेलिस्ट बनाइए। मेरी बहुत सारी प्लेलिस्ट बनी हुई, जब मुझे अकेलापन फील होता है तो मैं वो प्लेलिस्ट को सुनता हूँ, राइट। ये सारी चीज़ें मैंने अप्लाई करी हुई हैं, तभी मैं आपको बता रहा हूँ। और हमारा अगला पॉइंट है write a journal and start a blog. कोई जर्नल आप लिख सकते हैं, एक डायरी खरीद लीजिए। डायरी मेरे पास बहुत सारी हैं और मैं अक्सर डायरियाँ खरीदा करता हूँ, ठीक है। ये मैं आपको दिखाना चाहूँगा, मेरी टू डू लिस्ट डायरी, इसमें मैं लिखता हूँ to do list. To do list मतलब मैं, मुझे जो जो काम करने हैं और कैसे करने हैं, राइट। मतलब जो काम मुझे करने हैं अगले दिन की तीन प्रायोरिटीज़, यानी कि जैसे आज मैं वीडियो बना रहा हूँ तो वीडियो बनाना, किस टॉपिक वीडियो बनाना, उनमें वो मेरी एक प्रायोरिटी है। तीन प्रायोरिटीज़ यहाँ पे लिखी हुई हैं, ठीक है। तो ये मेरी टू डू लिस्ट डायरी है। उसके अलावा मैं आपको दिखाऊँ, यहाँ पे देखिए ये डायरी है, इसमें मैं कुछ भी सीखता हूँ, कोई ट्रेनिंग अटेंड करता हूँ तो वो सब लिखता हूँ इसमें, ठीक है। तो अलग-अलग डायरीज़ मेरे पास रहती हैं, ओके। तो आप अपना खुद का जर्नल बना सकते हैं। जर्नल, जर्नल यानी जर्नलिंग एक बहुत ही पावरफुल प्रोसेस है। जर्नलिंग करके बहुत से लोग सफल हो गए हैं, राइट। मैं अक्सर जर्नलिंग किया करता हूँ। खुद के बारे में पॉजिटिव लिखिए, राइट, थोड़ा पॉजिटिव फील कीजिए, क्या आप चाहते हैं वो लिखिए, क्या आपकी लाइफ में डिस्ट्रैक्शंस हैं वो लिखिए, और कौन-कौन, अ, कौन-कौन से ऐसे पर्सन हैं जिनकी वजह से आप नेगेटिविटी फील करते हैं वो भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही पावरफुल प्रोसेस है, ये मैं करता हूँ, राइट, और तभी मैं आपको बता रहा हूँ। इससे बहुत और लाइट फील करेंगे आप। alone time में सबसे बेस्ट एक्टिविटी है ये जर्नलिंग। दुनिया के most powerful and successful peoples use करते हैं, राइट। ब्लॉग, आप खुद का ब्लॉग लिख सकते हैं, राइट। ब्लॉग लिख दीजिए, क्या दिक्कत है। अगर आप कंप्यूटर पर अक्सर रहते तो ब्लॉग लिख सकते हैं। वॉच अ मूवी और बिंज, और binge watch a TV series.
आप एक मूवी देख सकते हैं। मूवी अगर जो भी आपको देखना पसंद हो, हॉलीवुड, बॉलीवुड, राइट, वो मूवी मूवी देख सकते हैं आप। और टीवी सीरीज़, मूवी देखना मैं ज़्यादा प्रेफर नहीं करता हूँ, राइट। मूवी बहुत कम ही मैं देखता हूँ और आती है कोई तो थिएटर में मैं जाके देखता हूँ। और टीवी सीरीज़, टीवी सीरीज़ हालांकि मैं कुछ ज़्यादा खास देखता नहीं हूँ क्योंकि वो मेरे गोल स्टेटमेंट से अलाइन नहीं होता है। ओके, तो जो चीज़ें गोल स्टेटमेंट से अलाइन नहीं होती मैं उनको स्ट्रिक्टली अवॉइड करता हूँ, ठीक है। Take your hand at photography. Photography पे आप अपना हाथ आजमा सकते हैं। अगर आपके पास कैमरा है या मोबाइल ही है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप मोबाइल से आइए, फोटोग्राफी कीजिए, ठीक है। चीज़ों की, प्लांट्स की, एनिमल्स की आप अच्छी फ़ोटो अगर निकाल सकते हैं तो फ़ोटो निकालिए अच्छी सी, है ना। फोटोग्राफी बहुत ही कमाल की चीज़ है। आप जब फ़ोटो आप खींचेंगे तो वहाँ पे उस समय आपका दिमाग जो है इतना काम नहीं करेगा, इससे आपको मेंटल पीस एक मिलेगा, राइट। तो फोटोग्राफी भी बहुत अच्छी चीज़ है। And take a relaxing bath, क्या पता फोटोग्राफी करते करते आप एक अच्छे फोटोग्राफर बन जाएं। रिलैक्सिंग बाथ आप ले सकते हैं। अगर आपके घर में फव्वारा यानी कि शावर लगा हुआ है तो आप वहाँ पे जाके रिलैक्सिंग बाथ ले सकते हैं, नहा सकते हैं आप, सिंपल बोले तो, ठीक है। नहाते समय आपका बहुत माइंड रिफ्रेश होगा और आपके रिलैक्सिंग थॉट्स आएंगे आपके अंदर, राइट। और अगर हो सके तो वहाँ पे म्यूज़िक बजा दीजिए, काम म्यूज़िक, बहुत ही स्ट्रॉन्ग म्यूज़िक नहीं, बहुत ही सॉफ्ट म्यूज़िक आपको बजाना है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग म्यूज़िक में क्या होता है, हमारा दिमाग बहुत ही हाई वाइब्रेशंस पे चला जाता है, जिसमें आ, क्या बोलते हैं, सॉफ्ट म्यूज़िक इतना समझिए आप, हाई स्ट्रॉन्ग म्यूज़िक और सॉफ्ट म्यूज़िक में ये फ़र्क होता है कि सॉफ्ट म्यूज़िक से आपको थोड़ा सा पीस मिलता है और सुकून मिलता है, सुकून टाइप का, ओके। जैसे आप मॉल वॉल में गए हों तो वहाँ पे सॉफ्ट म्यूज़िक बजा करता है, इसीलिए वहाँ पे ज़्यादा आपको अच्छा लगता है। आप देखिए अगर आपके घर में ठंडा है और आप सॉफ्ट म्यूज़िक बजाइए, ठीक है। सॉफ्ट म्यूज़िक क्या होता है, अगर आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो मैं आपको और अच्छे से बता दूंगा, ठीक है। मैं आपको एक वीडियो में अलग बताऊंगा अभी कौन कौन से सॉफ्ट म्यूज़िक का यूज़ करना है आपको। एक्सरसाइज और प्रैक्टिस योगा, आपको प्रैक्टिस करना है क्या, योगा एंड एक्सरसाइज। हालांकि मैं सुबह उठ के डेली एक्सरसाइज करता हूँ और योगा भी प्रैक्टिस करता हूँ। उस समय सुबह के टाइम में बीस, दस, बीस, पच्चीस मिनट जितना हो सके मुझसे मैं करता हूँ। हालांकि बीस से पच्चीस मिनट हो जाता है मेरा, ओके। कम से कम सनलाइट से डायरेक्ट एक्सपोजर आपका होना चाहिए। सूरज की किरणें लगातार पंद्रह मिनट तक आप पे पड़नी चाहिए, इससे आपका विटामिन डी लेवल काफ़ी अच्छा हो जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। दस तरीके मैंने आपको बताए हैं कैसे आप जो आपका alone time है वो बिता सकते हैं आप, ओके। तो ये दस तरीके आपको I hope फ़ायदा दिए होंगे और इनसे आप बहुत कुछ सीखे होंगे। इनको प्रैक्टिस करना चालू कीजिए। नॉलेज तो बहुत जगह हर जगह है, लेकिन उनको प्रैक्टिस करने वाला जो है वही जीतता है, ठीक है। जो प्रैक्टिस करता है वही जीतता है, जो अप्लाई करता है वही जीतता है। और मेरा मकसद है आपको केवल ज्ञान देना नहीं है, ज्ञान YouTube पे, सोशल मीडिया बहुत भरा पड़ा है। मेरा मकसद है आपको अप्लाई करना। अगर आपने अप्लाई करना शुरू कर दिया है, कोई एक भी चीज़ अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आप आज से, अभी से कौन सी चीज़ अप्लाई करने वाले हैं ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and बने रहिए इस वीडियो में और अदर वीडियोस में, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। अगर आप मेरे, अ, अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी है तो आप मेरी e book confidence booster e book download कर सकते हैं, जो गाइड मैंने बनाई है। सौ ऐसे तरीके बताए हैं जिसमें आप कॉन्फिडेंस को बढ़ा सकते हैं, जिसके ज़रिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके डाउनलोड कर सकते हैं। एंड अगर आपको बिजनेस में अपना ऑनलाइन सिस्टम बना-, बनाना है तो आप, अ, Digital Business Guide download कर सकते हैं। Thank you very much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।